Hello students, welcome to J S K M classes. आज की इस वीडियो में बात करेंगे DIPLOMA IN PHARMACY की subject hospital and clinical pharmacy के बारे में। इसके आज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सिलेबस से देख करके कुछ क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट हैं उसके लिए एक वीडियो बनाई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आते हैं जो क्वेश्चन को हमने सेलेक्ट किया है। लोग जस्ट स्टार्ट करते हैं। कौन कौन से क्वेश्चन हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाँ फर्स्ट क्वेश्चन है define hospital pharmacy and write their scope. तो hospital PHARMACY को डिफाइन करना है और hospital PHARMACY का क्या स्कोप है इसके बारे में लिखना है। दूसरा क्वेश्चन है write the professional responsibility, professional responsibility, qualification, experience requirement of hospital pharmacist. तो hospital फार्मासिस्ट की प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए और उसके पास एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए। साथ में hospital फार्मासिस्ट की रिक्वायरमेंट कितनी होनी चाहिए, यानी कि कितने नंबर का hospital है, कितने बेड साइज़ का hospital है, कितना बड़ा hospital है, जिसके अकॉर्डिंग hospital में फार्मासिस्ट का कितने फार्मासिस्ट होना चाहिए, वहाँ पे हर नंबर ऑफ फार्मासिस्ट कितनी होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है what you understand by G P P, यानी कि गुड PHARMACY प्रैक्टिस। जो गुड PHARMACY प्रैक्टिस से आप क्या समझते हैं इसके बारे में यहाँ लिखना होगा। क्या होता है गुड जी पी पी में क्या आता है इसके बारे में लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है write a note on N A Q S and N A B H. N A Q S या इसी को बोला जाता है N Q A S, N Q A S, N A Q S या इसी को कहते हैं N Q A S, N Q A S इसी को बोला जाता है। इसका फुल फॉर्म क्या है, national quality assurance standard, national quality assurance standard. तो ये क्या होता है और इसका उद्देश्य क्या है। दूसरा इसी में पॉइंट एन ए बी एच। तो एन ए बी एच में क्या आता है, national standard, national accreditation, sorry national accreditation board for hospital. तो एन ए बी एच में आ जाएगा national accreditation board of hospital, इसका फुल फॉर्म है। तो ये होते क्या है और इनका उद्देश्य क्या है, यहाँ पे सारी चीज़ें लिखनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि write a detail of hospital pharmacy standard. तो hospital PHARMACY स्टैंडर्ड में दो चीज़ें आती हैं, एक आती है एफ आई पी और दूसरा आता है ए एच एस पी। पहली आती है F I P, F I P का फुल फॉर्म होता है federation international pharmaceuticals, federation international pharmaceuticals. और ए एच एस पी का आता है American society of health system pharmacy, American society of health system pharmacy. तो ये ए एच एस पी इसी को दूसरे नाम से भी कहते हैं, इसका दूसरा का भी लिखा जा, लिखा जाता है A S H P, A S H P के नाम से लिखते हैं, यानी कि American society of health system pharmacy pharmacist. ठीक है, तो यहाँ पे इसका उद्देश्य क्या होता है, इन्हें इनके क्या रूल्स हैं, क्या उपयोग है इनका, इस चीज़ के बारे में यहाँ पे लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट इन डिटेल्स ऑन, ये इन डिटेल्स ऑन, यहाँ पे मैंने ये नहीं लिखा है कि वन या टू किस किस पे करना है। आप जब मेन एग्जाम में बैठेंगे तो वहाँ पे लिखा होगा किसी एक पे करना है, दो पे करना है या तीन पे डिटेल्स नोट लिखना रहता है। तो यहाँ पे हमने लिखा नहीं है, यहाँ पे सिर्फ मैंने ऐसे क्वेश्चन बना दिया है। पहला है यहाँ पे पॉइंट है P T C. P T C का फुल फॉर्म होता है pharmacy therapeutic committee, pharmacy therapeutic committee. दूसरा पॉइंट यहाँ पे hospital फार्मुलरी। तो hospital फार्मुलरी यानी कि टीम के बारे में बात करें कि इसकी टीम में कितने मेंबर होंगे, कौन कौन से लोग मिलकर के एक टीम का फॉर्मेशन होता है। उसी प्रकार पीटीसी में है कितने मेंबर होंगे और कितने लोग एक टीम बनाएंगे, उस टीम का क्या उद्देश्य होगा, इसे यहाँ पे लिखनी होगी। तीसरा है इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी, ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि पिछले ओल्ड सिलेबस को देखा जाए और न्यू सिलेबस में देखा जाए तो पिछले ओल्ड सिलेबस में ये दोनों चीज़ें मेंशन थी, पीटीसी और hospital फार्मुलरी, लेकिन infection control committee last year syllabus में नहीं थी। ये इस बार जो नया सिलेबस लागू हुआ है दो हज़ार इक्कीस, उस सिलेबस में इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी आई, यानी कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए क्योंकि ये, ये पिछले सिलेबस में नहीं थी तो इस बार पूछ सकते हैं। तो इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी क्या होती है और इसका उद्देश्य क्या होता है, इसके टीम मेंबर कितने होते हैं और इस टीम में क्या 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 रोल होता है, तो यहाँ पे लिखना लिखा जाएगा, ये आंसर करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है write a drug list of, drug list लिखना है कौन कौन सी high risk drug, schedule H one drugs. ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट में आएंगे क्योंकि ये क्वेश्चन इस ईयर के सिलेबस में है, ओल्ड ईयर के सिलेबस में, पिछले साल के सिलेबस में नहीं थे, न्यू ईयर के सिलेबस में दो चीज़ें मेंशन होती हैं। एक यहाँ पे hospital control committee, high risk drug और शेड्यूल एच वन ड्रग की लिस्ट, यानी कि यहाँ पे इनकी लिस्ट बनानी होगी कौन कौन से किस प्रकार की ड्रग इन लिस्टों में मेंशन की जाती हैं, ये यहाँ पे बताना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि write the procedure of drug purchase. यहाँ पे जो भी ये क्वेश्चन है, जो भी यहाँ पे आगे पढ़ते रहेंगे जो जो क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपको पहले वाला जब आप सिलेबस उठाएंगे, जब ये पिछले सालों में चलता था उस साल के सिलेबस में ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नहीं मेंशन थे। इस बार नई जो नया सिलेबस स्टार्ट हुआ है इस सिलेबस में ये सारे क्वेश्चन मिलेंगे। सारे सिलेबस से है, नया सिलेबस से है, नया चैप्टर है इस सिलेबस के लिए। इस देखते हैं क्या कह रहे हैं, write the procedure of drug purchase, drug purchase का प्रोसीजर क्या है उसके बारे में लिखना है, कैसे हम ड्रग को बाई करते हैं, यहाँ पे ये चीज़ बतानी होगी। नेक्स्ट पॉइंट है इसी में, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is tender and writes इस टाइप। टेंडर क्या होता है और इसकी कितने प्रकार का टेंडर होता है, तो यहाँ पे लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन का है कि what is inventory control technique and define E O Q. तो इन्वेंट्री कंट्रोल टेक्निक क्या है और ई ओ क्यू यानी कि E O Q economic order quantity, economic order quantity. तो इन्वेंट्री कंट्रोल क्या होती है, उसमें जो ई ओ क्यू पढ़ते हैं इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी है, उसको डिफाइन करना है क्या होती है और इसका उद्देश्य क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे एम क्या होगा यहाँ पे लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करें define the term F I F O F E F O method. F I F O method और एफ ई एफ ओ मेथड क्या है। F I F O method है first in first out method, F E F O method है first expire first out method, first expire first out method, F I F O first in first out method. ये मेथड के बारे में लिखना है कि कैसे ये मेथड क्या है, उनके मेथड का उपयोग क्या है, क्या उद्देश्य है मेथड का, ये सारी चीज़ें लिखनी होगी। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि what is storage condition of drug. Drug की स्टोर करने की कंडीशन क्या है, यानी कि ड्रग को हम किस प्रकार स्टोर करेंगे। Right and right method of storage drug, हम स्टोरेज को ड्रग को स्टोर करने का मेथड कौन सा है, किस मेथड से हम ड्रग को स्टोर करेंगे, ये यहाँ पे लिखना होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि how can dispose handle and handle of expiry drug, कि जो भी ड्रग एक्सपायर हो जा रही हैं उन्हें हम किस प्रकार हैंडल करेंगे या किस प्रकार उन्हें हम डिस्पोज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है draw the drug distribution activity chart of in patient and out patient. Drug distribution activity chart of in patient out patient. तो जो एक्टिविटी चार्ट है इन पेशेंट का और आउट पेशेंट का, वो डायग्राम शो करना है। एक्टिविटी चार्ट मतलब कौन से कैसे पेशेंट, इन पेशेंट को दवाइयाँ किस प्रकार मिल जाती हैं और आउट पेशेंट वालों को किस प्रकार दवाइयाँ लेते हैं, यानी कि डॉक्टर को दिखाते हैं, डॉक्टर दिखाने के बाद फार्मासिस्ट के पास जाते हैं, तो एक डायग्राम बनता है, एक चार्ट बनता है। पहले गए दिखाए, दिखाने के बाद डॉक्टर से मिले, डॉक्टर से मिलने के बाद फार्मासिस्ट के पास गए, फार्मासिस्ट से फिर दवाइयों को लिया। तो ये एक चार्ट बनता है, उसी डायग्राम के बारे में बात करनी कि उनके चार्ट कैसा होता है, इन पेशेंट और आउट पेशेंट के बारे में लिखना होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि write write the drug distribution method of in patient. तो इन पेशेंट के मेथड कौन कौन से, इन पेशेंट के मेथड कौन कौन से हैं ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन में, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन के मेथड कौन से हैं। मेथड जैसे individual method, chart floor method, stock method, ये सारे मेथड हैं। मोबाइल डिस्पेंसरी, ये जो मेथड है इन पेशेंट के वो कौन कौन से होंगे, उन मेथडों के बारे में लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट आर कंपाउंडिंग. कंपाउंडिंग क्या है, और इसी में दो क्वेश्चन तीन मेंशन हुआ है। कंपाउंडिंग क्या है, आईवी एडमिशन सर्विसेज क्या है, और टीपीएन क्या है, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन टीपीएन क्या है। तो कंपाउंडिंग क्या होती है, कंपाउंडिंग ऐसी को कहा जाता है बल्क कंपाउंडिंग, ये ऐसी को कहते हैं बल्क कंपाउंडिंग। बल्क कंपाउंडिंग क्या है, आईवी एडमिशन सर्विसेज क्या है, और टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन क्या होता है, तो यहाँ पे इसके बारे में लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है define radio pharmaceutical their storage and dispensing. तो रेडियो फार्मास्यूटिकल्स को डिफाइन करना है, क्या ये होते हैं, फिर इनको हम स्टोर कैसे करेंगे और फिर इन्हें डिस्पेंस कैसे करेंगे। तीन पॉइंट यहाँ पे लिखने हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर भी डिवाइड होते हैं, one plus two plus two, तीन नंबर चाहे पाँच नंबर का क्वेश्चन आ गया तो दो डिवाइड होंगे, तीन नंबर में आ गया तो तीन चीज़ें हैं ही, वन वन वन, तीन नंबर के क्वेश्चन में ऐसे डिफाइन कर देंगे। और डिवाइड किया हुआ रहता है आपके पेपर में मेंशन लिखा लिखा रहता है कि कौन सा पॉइंट कितने नंबर का है। अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि what is the role of computer in hospital pharmacy. तो hospital PHARMACY में कंप्यूटर का क्या रोल है, कंप्यूटर कंप्यूटर एप्लीकेशन का क्या रोल है, यानी कि हम लोग जानते हैं कि ड्रग के डिस्पेंसिंग में कंप्यूटर कितना रोल काम करता है, क्या क्या काम करता है, ड्रग के स्टोरेज में कौन से ड्रग किस अलमारी में लगी, इससे पता कर सकते हैं कितनी ड्रग हमने सेल किया, कितने हमारे पास स्टोर है, ये सारे पॉइंट हम यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है write about, sorry next question है write about clinical pharmacy and their scope. यहाँ से आपका दूसरा सेक्शन शुरू हो जाता है। दो पार्ट होते हैं, पहला था वहाँ पे hospital PHARMACY और दूसरा पार्ट होता है clinical pharmacy. तो clinical pharmacy का क्या है, clinical pharmacy क्या होती है, इसका उद्देश्य क्या है और इसकी स्कोप क्या है, clinical pharmacy को भी क्या क्या आता है, clinical pharmacy हम क्या पढ़ते हैं, सारी चीज़ों के यहाँ पे आंसर देना होगा। अगर इस क्वेश्चन आ जा रहा है तो clinical pharmacy से आप क्या समझते हैं, अब घुमा भी सकते हैं। हमने लिखा है राइट अबाउट clinical pharmacy, अब लिख सकते हैं what do understand by clinical pharmacy, कुछ ऐसे प्रकार क्वेश्चन को डिफाइन घुमा देंगे, इसे लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है define the term paediatric, geriatric, antenatal care and postnatal care. तो पेडियाट्रिक और जेरियाट्रिक क्या है, एंटीनेटल क्या है, पोस्टनेटल क्या है, इनके बारे में लिखना होगा। पेडियाट्रिक बच्चों के लिए, जेरियाट्रिक ओल्ड अवस्था में, और net antenatal care, postnatal care ये आफ्टर डिलीवरी और बिफोर डिलीवरी वाले पॉइंट्स होते हैं, इनके इनके बारे में लिखना होगा। ये टर्म क्या है, उनके इन, इनके अंतर्गत हम लोग किस चीज़ के ट्रीटमेंट किया जाता है, कैसे इन्हें हम डिफाइन करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the role of clinical pharmacist in advisory drug reaction, adverse drug reaction, monitoring, patient counselling. तो फार्मासिस्ट का क्या रोल है, कहाँ पे role of clinical pharmacist in adverse drug, adverse reaction की में मॉनिटरिंग और पेशेंट काउंसलिंग में फार्मासिस्ट का क्या, क्लिनिकल फार्मासिस्ट का क्या रोल होता है एडवर्स ड्रग रिएक्शन में मॉनिटरिंग करने में और पेशेंट काउंसलिंग करने में। तो क्लिनिकल फार्मासिस्ट का क्या रोल है यहाँ पे लिखना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, क्वेश्चन नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है क्लिनिकल टेस्ट, कह रहा है the clinical test is used in liver test, thyroid function test and pulmonary function test. तो कौन कौन से टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं लीवर टेस्ट के लिए, थायराइड के लिए और पल्मोनरी फंक्शन के लिए। पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट के लिए कौन कौन से टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं उनके नाम लिखने हैं, क्लिनिकल टेस्ट कौन से परफॉर्म किए जाते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन है define poisoning and its type, यानी कि पॉइजन क्या होता है और वो कितने प्रकार के पॉइजन सब्सटेंस होते हैं, तो यहाँ पे लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे define the pharmacovigilance and give the overview of pharmaco pharmacovigilance. Define pharmacovigilance, एक फार्माकोविजिलेंस को डिफाइन करना है और एक शॉर्ट नोट देना है कि फार्माकोविजिलेंस का क्या उद्देश्य है, क्या भूमिका होती है, इसके बारे में लिखना होगा। लास्ट क्वेश्चन है what is the medication error on drug interaction. तो मेडिकेशन एरर और ड्रग इंटरेक्शन क्या है, क्या होते हैं, मेडिकेशन एरर क्या होता है, ड्रग इंटरेक्शन क्या होता है, तो ये चीज़ें यहाँ पे लिखनी होगी। ये कुछ हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सिलेबस को देखते हुए बनाए हैं। तो एग्जाम से पहले कोशिश करिएगा कि सारे क्वेश्चन 25 जो क्वेश्चन है सब्जेक्ट के आप देख के जाएंगे, पढ़ के जाएंगे, तो आपको काफ़ी हेल्पफुल पेपर आपको मिलेगा, आप आसानी से पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Like, subscribe my YouTube channel JSKM classes. Thank you.